यूज़ेटी इंडिया तो फिर तायारी रखनी चाहिए उनको मेरा परिच्य हो तो हो चुका है दस साल हो गए एक बार और मैं हादरपुर्वक नहरूजी को इन दोनों जादा याद करता हूँ क्योंकि हमारे साथियों के अपे इच्छा रहती है अब देखे एक बार नहरूजी ने चिठी लिखी थी और ये चिठी मुख्यमंत्रियों को लिखी थी मैं उसका अनुवाद पढ़ रहा हूँ उन्होंने लिखा था ये देश के प्रदान मंत्री पंडित नहरूजी द्वारा उस समय के देश के मुख्यमंत्रियों को लिखी गई चिठी है ओन रेकॉर्ड है मैं अनुवाद पढ़ता हूँ मैं किसी भी आरक्षन को पसंद नहीं करता और खास कर नौकरी में आरक्षन तो कता ही नहीं मैं ऐसे किसी भी कदम के खिलाब हूँ जो अकुशल्ता को बढ़ावा दे जो दोयम दर्जे की तरफ ले जाए ये पंडित नहरू ने मुख्यमंत्रियों को लिखी हुई चिट्टी है और तब जाकर के मैं कहता हूँ ये जन्मजात इसके विरोधी है नहरू जी कहते थे नहरू जी कहते थे अगर SC, ST, OBC को नौकरियों में आरक्षन मिला तो सरकारी काम का स्तर गिर जाएगा और आज जो आँकरी गिनाते हैं कि इतने यहाँ है इतने यहाँ है उसका मूल यहाँ है क्योंकि उस समय उन्होंने रोग दिया था रिकूट्मेंटी मत करो अगर उच समय सरकार में भरती हुई होती और वो प्रमोशन करते करते आगे बढ़ते तो आज यहाँ पर पहुते सरापती जी यह कोट पढ़ रहा हूँ आप घरिफाइ कर सकते हैं मैं पंडित नहरू का कोट पढ़ रहा हूँ और आजर्णिया सरापती दी तो जानते हैं नेरु जी ने जो कहा वो कॉंग्रेस के लिए हमेशा से पत्थर की लकीर होता है नेरु जी ने कहा मतलब पत्थर की लकीर उनके लिए दिखावे के लिए आप कुछ भी कहें लेकिन आपकी सोच ऐसे कई उदाहरों से सिद्ध होती है मैं अन्गिनत उदाहरान रख सकता हूँ लेकिन मैं एक उदाहरान जरूर देना चाहता हूँ और वह उदाहरान जम्मू कश्मीर का देना चाहता हूँ कॉंग्रेस ने जम्मू कश्मीर के साथ दसकों तक उनके अधिकारों से बन्चित रखा आर्टिकल 370, 370 मैं हम कितनी जीतेगे उचकी बाद अभी नहीं कर रहा हूँ आर्टिकल 370 को निरस्त किया तब जाकर के इतने दसकों के बाद स्टी, स्टी, ओबीसी को वो अधिकार मिले जो देश के लोगों को बरसों से मिले हुए तो इसको रोक के रखा था जम्मू कश्मीर में फॉरेस राइट एक्ट उनको प्राप्ट नहीं था जम्मू कश्मीर में प्रिमेंस अफ एट्रोसिटी एक्ट नहीं था ये हमने 370 हटा कर ये अधिकार उनको दिये हमारे ऐसी समुझाय में भी सबसे पीछे पीड़ी कोई रहा तो हमारा वालमी की समाज रहा लेकिन हमारे वालमी की परिवारों को भी साथ साथ दसक के बाद भी जम्मू कश्मीर में रहें लोगों की सेवा करते रहें लेकिन डोमिसाइल का अधिकार नहीं दिया गया ये है और मैं आज देश को भी अवगत करना चाहता हूँ कि स्थानिय निकायों में लोकल सेल्फ गॉवर्मेंट में OBC के आरक्षन का विदेग भी कल छे परवरी को लोग सभा में भी पारी हूँ आज देश सभापती जी SC, ST, OBC उनको बड़ी भागीदारी नेम है कॉंग्रेस और साथियों को हमेशा परेशानी रही है बाबा साहब के राजनीति को बाबा साहब के विचारों को खत्म करने के लिए कोई कसर उन्होंने छोड़ी नहीं है वक्तब अबलेबल है चुनाओं में क्या क्या बोलागा है वो भी अबलेबल है इतको भारत रत्म भी देने की तयारी नहीं थी वो भी भाजपा के समर्फन से और सरकार बनी तब बाबा साहब को खत्म कितना ही नहीं सिताराम केसरी अती पिछडी जाती से कॉंग्रेस पार्टिया देख से उठा करके फुटपात पर फैंक दिया गया वो भी सी वो वीडियो अवेलेबल है वो देश ने देखा सिताराम केसरी के साथ क्या हुआ और और आगनियाच सभापती जी इनके एक मारदरशत अमेरिका में बैठे जो पिछले चुनाव मैं हुआ तो हुआ हुआ तो हुआ के लिए फेमस हो गए थे और कॉंगरेस इस परिवार के काफी करीमी है झालने अर्श के लिए पयाँ झालने कम परिवार के काफी अर्श करीमी हो ओप जया है झाल झाल